नमस्कार दोस्तों आप लोगों का फिर स्वागत है आपे के चैनल ओनलाइन आज में दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे कि आप अपना अविकस का सेंटर गवर्मेंट की साइट पर कैसे रेजिस्टर कराएं दोस्तों अगर आपको इंडिया में बिजनस करना है तो आपको कराना होगा अगर आप अपना अविकस का सेंटर या कोई भी बिसनस अगर आप इंडिया में चला रहे हैं तो लेगली आपको उसका रिजिस्टेशन कराना कंपल सरी होता है लेकिन लोगों को नॉलिज नहीं होने के कारण सीए है और लोगों से दूदर एडवाइस लेते हैं और कापी सारा पैसा वरबात करते हैं तो यदि आप लोगों को अपना अविकस का सेंटर खोलना है या कोई भी बिसनस सेंटर खोलना है अविकस की बात नहीं कर रहा है कोई भी सेंटर खोलना है और आपको अगर इंडिया में रिजिस्टेशन कराना है तो आप फ्री में ग के लिए कुछी बिजनस के लिए तो उसका भी वेनिफिट आपको मिलेगा तो आज मैं यहीं बताने वाला हूं कि आप गौवर्मेंट की साइट पर कैसे रेश्टेशन कराएं गौवर्मेंट से कैसे मानता ले अपने बिजनस के लिए ताकि आप इजी वे में अपना सेंटर सर्विस या मैनोफेक्चिंग जो भी आप कर रहे हैं उसको चला सके लेकिन अबिकस का नाम इसलिए ले रहा हूं कि मैं अबिकस का ट्रेनर हो और अबिकस के ही लोगों को मैं ट्रेनिंग दे रहा हूं ठीक है दोस्तों तो बहुत सारे लोगों ने में से टूटोरियल आपन करते तो हमसे में अक्सर ही पूछते हैं कि सर मैं अपना अपन ब्राइंड नहीं बनाना चाहता हूं तो इसको राइस्टर कैसे करें वीडियो को पूरा देखिएगा पूरा वताऊंगा और हां दोस्तों अगर अब तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब न मिल जाए ठीक है दोस्तों तो हम स्टार्ट करते हैं तो मैं बता रहाता है आप अपना आपकास या कोई भी बिजनस सेंटर आप गौवर्मेंट की साइट पर मिनिस्ट्री ऑफ माइक्रो स्मॉल है इस मीडियम इंटरप्राइज पर कैसे रेइस्टर करें गौवर्मेंट आप यूजनाव का इसका फाइदा मिलता है में आप इस पकार आपन करा सकते हैं तो चलोar को चलते हैं तो आप लोगों को चलते हैं वह जाना है दो çalış Uh को जाना आफ लोग और यह जाने के लिए Simple सबसे पहले आपको में स्टार्टिंग से बता देता हूं कि Google में जा कर आपको उद्योग आधार कि उद्योग आधार जाकर सर्च करना है और जैसे आप उद्योग आधार सर्च करोगे तो सायथ फॉस्ट में यह आपको नजर आ करना चाहते हैं तो आप लोगों को पास एक legal business name आधार नमबर आधार संक्या ठीक है और यहां उद्ध्यमी का नाम नेम उप इंट्रपिनेर तो यहां पर आकर आपको सबसे पहले अपना उद्ध्योग का उद्ध्योग आधार का नमबर देना है यह आपको जो उद्ध्योग आधार है यह आपका आधार काड है उस आधार क कर देंगे तरह को लेकर बेढ़ें ताकि हम वही नेम डालें जो हमारे आधार का नमबर डालें ठीक है दोस्तों और इसके बाद आपको नीचे करना है किलिक वैलिडेट एंड त्रीक है जनवेट ऊ-टीप यनि आपको जैसी आप अपना आधार नमबर और अपना नेम डानने के बाद आप जनरेट OTP पी क्लिक करोगे तो आधार कार्ड में जो नंबर आपने रेइस्टर कराया था उस पर एक OTP नंबर आएगा जो नंबर को आपको इस पी अंदर इंसेट करना है ताकि हम आगे बढ़ सके अगर दोस्तों अगर अब तक आपने आपना मोगाइल अम में अदर चारम ओने रेइस्टर नहीं कराया है तो आपके किसी भी इह मित्र पे जाकर आप इस काम को रेइस्टर कर सकते फिर वी कोई प्रॉब्लम है तो आप में कमेट बोक्स और परसन का नाम डानना है इस पे ु размinson करें। तो आगे देखें लなんか किसे हैं। आप देख सकते हो जब आप süडिश्मेंड ह llegóлось ऑड में नीचे फ़र्म स्थार्ट फ्रार जाएगा। एससे एस्टी ओवी सी जो भी है उसको सलड करेंगे इसमें लिंग फीमेल जो भी है आप फिजीकली अगर हैं ठीक है बिकलांगे तो वह इंप्वर्मिशन वनना है और यहां सबसे इंपॉर्टन बात नेम उप इंटरेप्राइज यहां उद्धियम का नाम आप जो भी उद् और जिसका बिजनस का ओनर एक हुग आपको कंपनी नहीं है आपको प्रॉप्राइजिव लेना है या लिमिटेट पार्टनरशिव फ़र्म है तो आप लोग इसका यूज़ कर सकते हैं अच्छा इसके नीचे आएगा आपको पैन नंबर दोस्तों अगर आप आपको सॉल प्रॉप्राइटर के साथ के अलावा कोई भी हो आपकी कुई कंपनी हो या पार्टनर्सिप हो तो ही आपको पैन कार्ड नमबर डानना है यानि अगर आप सिंपल ही अपना अभिकस का सेंटर या सिंपल अपनी कोचिंग या को ना इंडिविजल बिजनस आप अब देख सकते हैं कि कहां पर क्या इंसर्ट करना है और इस सारी चीजें इसके बाद आप लोगों को अपना एड्रस डाना है एड्रस में पूरा कंप्लिट आएड्रस आएगा इसके लावा आप जैसे आगे बढ़ोगे फिर आप लोगों को इस पकार से आपका रिश्टर है हाँ एक चीज़ा दिखिएगा यहां पर आपको थोड़ी प्रॉलम आएगी डिजिट कॉर्ड डिजिट कॉर्ड के अंदर आपको सर्विस लेना है अगर आप अपना कोई एजुकेशन सेंटर खुनना चाहते तो सर्विस लेजिएगा मैनॉफेक्ट्रिंग नहीं लीज जाके ठीक है दोस्तों नमस्कार है हाँ एक मिट दोस्तों और एक चीज़ और मैं आपको बता दू कि आपको जो सर्टिपिकट आएगा वह इस पकार से आएगा जिसका प्रिंट आउट ले सकते हो और आप चो इमेल आईडी दोगे फॉर्म के अंदर उस इमेल आईडी पर आपको इस पकार का एक फॉर्म भी वह आपका एक सर्टिपिकट भी सेंड करेंगे जिसे आप अपने लैप्टॉप से या कंप्यूटर से इसको प्रिंट आउट निकाल ले और उसका भी यूज कर सकते हो आप ठीक है दोस्तों तो इस पकार आप आध्यर द्योंग में एडवांटेज ले सकते हो ठीक है धन्यवाद